हेलो क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे होंगे। तो हम एक नया चैप्टर लेके आ गए हैं टर्म टू एग्जाम के लिए। तो वो चैप्टर है magnetic effect of electric current. ये चैप्टर है जो हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। ये पहला पार्ट रहेगा, ठीक है। इसमें भी पार्ट बाय पार्ट वीडियोज ही आएगी और हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द ये चैप्टर को कंप्लीट किया जाए। तो भाई साहब, magnetic effect of electric current में सबसे पहले हमको पढ़ना है मैग्नेट के बारे में, क्योंकि मैग्नेट ही तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है ना। इसी के वजह से पहले मैग्नेट के बारे में पढ़ना जरूरी होता है। पहले मैग्नेट के बारे में पढ़ते हैं कि मैग्नेट होता क्या है आखिर। मैग्नेट यानी चुंबक। चुंबक क्या होता है कि it is an object which attracts piece of iron, steel, cobalt, nickel towards itself. Iron, sorry iron नहीं, मैग्नेट एक ऐसा ऑब्जेक्ट होता है जो अपनी तरफ या तो दूसरे चुंबक को, या तो लोहे के पीस को, या स्टील हो गया, कोबाल्ट हो गया, निकल हो गया, ये सारे चीजों को अपनी तरफ आकर्षित करता है। तो वो जो ऑब्जेक्ट होता है, वो जो वस्तु होता है, वो मैग्नेट कहलाता है। बच्चों समझ में आया? ओके। तो भाई साहब मैग्नेट जो है ना, ये जो मैग्नेट देख रहे हो भाई साहब, अलग-अलग तरह के होते हैं। मैग्नेट का जो शेप होता है वो अलग-अलग टाइप का होता है। जैसे आप बात कर लो बार मैग्नेट की, तो बार मैग्नेट देखो कुछ इस तरीके से दिखता है, ठीक है, जिसका नॉर्थ पोल एक तरफ रहता है, एक तरफ साउथ पोल रहता है। नॉर्थ, नॉर्थ पोल के जस्ट अपोजिट साउथ पोल रहता है। इधर आप इस तरह से घोड़े की नाल, घोड़े की नाल देखो ना, यू शेप्ड होती है, तो इसी को बोला गया है हॉर्स शू मैग्नेट, जिसमें यहाँ पे नॉर्थ पोल और यहाँ पे साउथ पोल होता है, ठीक है, जिसको हॉर्स शू मैग्नेट बोलते हैं। घोड़े की नाल के जैसा होता है, इसी के लिए इसका नाम हॉर्स शू मैग्नेट होता है। उसके बाद देखिए मैग्नेटिक नीडल है, ठीक है, इसमें भी यहाँ पर नॉर्थ पोल और यहाँ पर साउथ पोल बना रहता है, मैग्नेटिक नीडल, ठीक है। एक्चुअल ये बहुत छोटा स्मॉल बार मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, स्मॉल बार मैग्नेट, इसमें जो है स्मॉल बार मैग्नेट फिटेड होते हैं, ठीक है। फिर एक देखिए मैग्नेटिक कंपास होता है, इसमें भी स्मॉल बार मैग्नेट फिट होते हैं, स्मॉल बार मैग्नेट यानी जो कंपास वगैरह होता है ना, जिससे डायरेक्शन को डिटेक्ट किया जाता है, डायरेक्शन आइडेंटिफाई किया जाता है। जैसे समुद्र में लोग जाते हैं तो ये कंपास रखते हैं, तो क्या है ना, वो डायरेक्शन बताता है। हमेशा नॉर्थ पोल की तरफ वो जो कंपास का नीडल है वो <clears throat> point करता है, जिससे डायरेक्शन पता चलती है।
तो ये होता है मैग्नेटिक कंपास, जिसमें क्या होता है, मैग्नेट लगा होता है, छोटा सा बार मैग्नेट। तो ये इतने प्रकार के मैग्नेट होते हैं। आया समझ बच्चों? अब मैग्नेट के बारे में कुछ फैक्ट्स जानते हैं, ठीक है। मैग्नेट्स के बारे में कुछ फैक्ट्स जानते हैं। क्या भाई? तो मैग्नेट ऑलवेज, पहला है magnet always exist as dipole. Dipole क्या है? तो डाइपोल का मतलब होता है two poles, two poles. Magnet, sorry, dipole का क्या मतलब हुआ? टू पोल्स, जिसका दो पोल हो। जैसे मैग्नेट जानते ही हो भाई, मैग्नेट का दो पोल होता है। ये देखिए, एक साउथ पोल और एक नॉर्थ पोल। जिसका दो पोल हो उसे क्या बोलते हैं? डाइपोल बोलते हैं। और एक मोनोपोल होता है। तो मोनोपोल क्या होता है? जिसका एक ही डायरेक्शन हो, सॉरी, जिसका एक ही मतलब पोल हो, वो मोनोपोल होता है। समझ में आया? तो ये होता है डाइपोल। अब अगली, अगला पॉइंट देखें तो when magnet is freely suspended it is always allegiance towards north south direction. कहने का मतलब, अगर मैग्नेट लो भाई साहब और उसको कोई रस्सी या धागा से बांध लो और फ्रीली सस्पेंडेड, एकदम फ्रीली ऐसे पकड़ लो, कुछ इस तरीके से। मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एनसीईआरटी का ये एक्सपेरिमेंट था। यहाँ पे एक स्टैंड ले लो भाई, ठीक है, इस तरीके से, और यहाँ पे रस्सी से बांधकर कोई मैग्नेट को अब क्या करो, लटका दो, फ्रीली सस्पेंड कर दो इस तरीके से, ठीक है, कुछ इस तरीके से मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड कर दो। तो देखने को क्या मिलेगा कि मैग्नेट को इस तरह से फ्रीली सस्पेंड कर दिए, लटका दिए, तो क्या है, और लटकाने के बाद उसको ऐसे ऐसे घुमा दो, मैग्नेट नचते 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 जब तक वो, जब तक आप उसको डिस्टर्ब करते रहोगे, हिलाते रहोगे, तब तक तो वो इधर उधर हिलते रहेगा। लेकिन जैसे ही वो स्टॉप होगा तो स्टॉप होने के बाद अपने आप को अरेंज कर लेगा नॉर्थ पोल और साउथ पोल में। कैसे भी आप घुमा दो, आप उसको साउथ, आप उसको क्या करो ना, ईस्ट वेस्ट रखने की कोशिश करो, ठीक है, और पकड़ ले रहो, छोड़ो ही मत। और फिर जैसे ही उसको छोड़ोगे तो फिर जो है नॉर्थ से साउथ पोल अपना डायरेक्शन वहां पे अपने आप को उस तरह से अरेंज कर लेगा। कितना गजब की बात है ना। आप कैसे भी हिलाओ, तत्तर मत्तर कर दो, हिला उला दो, कुछ भी कर दो, कितना भी डिस्टर्ब करो, लेकिन जैसे ही वह साइलेंट होगा, मोशन से रेस्ट में आएगा, तो वो अपने आप को अरेंज कर लेगा नॉर्थ पोल और साउथ पोल में। तो ये बात होता है कि अगर मैग्नेट को आप फ्रीली सस्पेंड करो तो अपने आप को नॉर्थ पोल और साउथ पोल में वो लगा लेता है। आया समझ? ओके, अगला आइए, ये तो बच्चे बच्चे जानते हैं, इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में ये बात चार्जेस के बारे में पढ़ाया था, वही सेम टू सेम यहाँ पर मैग्नेट के लिए भी अप्लाई होता है। क्या है कि like pole always repel and opposite pole Always attract each other. वही बात है कि क्या होता है कि नॉर्थ पोल अगर हम बात करें, नॉर्थ पोल और साउथ पोल एक दूसरे का अपोजिट हो गया तो वो एक दूसरे के क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। अगर हम बात कर ले नॉर्थ पोल और नॉर्थ पोल, ये दोनों क्या करेगा, अरे भाई नॉर्थ पोल और साउथ पोल अपोजिट पोल है ना, तो अट्रैक्ट कर लेगा, खींच लेगा। जैसे जानते ही हो कि लड़का है ना, कोई कोई अगर लड़का है और कोई लड़की है, तो मैंने पीछे भी बहुत सारे चैप्टर्स पढ़ाए थे जिसमें बात कर रहा था कि अगर लड़का लड़की के सामने जाता है तो कुछ अलग ही प्रकार का अट्रैक्शन रहता है। जैसे लड़की कहीं से गुजरी, ठीक है, और वहां पे लड़का अगर है तो अगर वो गुजर रही है तो लगता है कि मैग्नेट की तरह एकदम आई ना लड़की, ये देखिए आई आई ये लड़की आई, और मतलब लगेगा लड़का को कि अरे भाई मैग्नेट है वो, और उसको मतलब समझ रहे हो मेरे बात को, मेरी भावनाओं को समझ रहे हो, मतलब वो चाहेगा कि अट्रैक्ट हो जाए, उस, उसमें सट जाए, तो एक अलग ही प्रकार का अट्रैक्शन होता है। होता क्या भाई, लड़की एक तरह से हम आपको बताएं ना, लड़की मैग्नेट है और लड़का क्या है, ये वो है आयरन है, आयरन पीसेस है। तो जिधर जिधर जाती जाती है लड़कियां, अट्रैक्ट होते हैं लड़के, समझ में आया? तो ये बात होती है। ओके, और एक बात जानते ही हो कि भाई साहब कि लड़के को कोई भी भाव नहीं मिलता, लड़के को कोई भी भाव नहीं मिलता, सिर्फ आकर्षित ही हो सकते हैं। <laughs> चलिए, तो नॉर्थ पोल साउथ पोल क्या करेगा, एक दूसरे के विपरीत पोल्स है तो अट्रैक्ट कर लेगा। नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल एक दूसरे का सेम है ना, सेम है तो कैसे अट्रैक्ट करेगा। और अगर हम बात कर ले साउथ पोल साउथ पोल तो एक दूसरे को कैसे अट्रैक्ट करेगा, ये रिपेल कर देगा। ये दोनों केस में क्या होगा, रिपेल कर देगा, क्योंकि सेम आ, आ, क्या है आ, यहाँ पे नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल और साउथ पोल साउथ पोल दोनों सेम पोल है, इसी के लिए क्या होगा, एक दूसरे को रिपेल कर देगा, दूर भगा देगा। कभी भी लड़की लड़की में शादी हो सकता है क्या, या कभी कभी लड़ कभी भी लड़के लड़के में शादी हो सकता है क्या? हाँ, अभी के दुनिया में तो पॉसिबल हो गया, और कितने जो है लड़कियां लड़कियां शादी कर लेती है और लड़के लड़के शादी कर लेते हैं, पता नहीं क्या मानसिकता हो गई है। लेकिन एक्चुअल बात करें तो ओवरऑल 99% जो मैरिज होता है वो नॉर्थ नॉर्थ पोल नहीं, वो जो है लड़का और लड़कियां में, लड़का में और लड़की में होता है। क्या सेम सेक्स में कभी भी शादी हो सकता है क्या? नहीं ना हो सकता। वही बात यहां पे है। अब अगला बात है कि two poles can never separated. कोई भी मैग्नेट है ना भाई साहब, जैसे यहाँ पे दूसरा मार्कर यूज कर लूं, जैसे कोई भी मैग्नेट है, जैसे ये मैग्नेट है, तो ये मैग्नेट का जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल होता है ना, आप उसको अलग नहीं कर सकते। क्या है भाई साहब, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आप कभी भी कोई भी सा मैग्नेट को, कोई भी मैग्नेट हो, उस मैग्नेट का जो नॉर्थ पोल होता है उसको आप अलग नहीं कर सकते, या उसका जो साउथ पोल होता है उसको आप जो है अलग नहीं कर सकते। You can't separated. जैसे हम बात कर ले तो आपका है वो, आप मतलब यहाँ पे बहुत चतुर बच्चे होंगे, वो क्या करेंगे कि सर देखिए हम सेपरेट करके बताते हैं, लाएंगे आरी, आरी होता है ना किसी चीज़ को काटने वाला, आरी लाएंगे और इसको करके ऐसे करके काट लेंगे। तो सर इसको काटेंगे तो नॉर्थ पोल क्या होगा ना सर कि ये काटे तो चलिए ऐसा हो गया, तो इधर नॉर्थ पोल ही रहेगा, साउथ पोल तो हम उसको हटा दिए। तो बच्चा चतुर मत बनिए, क्योंकि जैसे ही यहाँ पर आपने इसको बीच से काटा तो नॉर्थ पोल यहाँ है ना, तो एक नया यहाँ पर नॉर्थ पोल है तो यहाँ पर क्या होगा, एक नया साउथ पोल जनरेट हो जाएगा, एक नया साउथ पोल जनरेट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। फिर इसको काटोगे तो फिर जो है नॉर्थ पोल साउथ पोल बनते रहेगा। तो अब जितना भी उसको काटोगे ना तो एक नया north pole south pole, north pole south pole बनता रहेगा। इसी के लिए आप मैग्नेट को काटोगे तो वो नया नॉर्थ पोल और साउथ पोल बनाते रहेगा। तो आप मैग्नेट को काट कर या उसके पोल्स को कभी भी सेपरेट नहीं कर सकते, आप मैग्नेट के पोल्स को कभी भी सेपरेट नहीं कर सकते, कभी भी अलग नहीं कर सकते हो। तो ये कुछ मैग्नेट का कुछ बेसिक फैक्ट होता है जो आपको समझ में आया। अगर आप इसको नोट करना चाहते हो तो नोट कर लो, अगर आप इसको स्क्रीनशॉट करना चाहते हो तो वो भी कर लो, जो करना है कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। तो बच्चों आपने इस सारे बातों को नोट कर लिए होंगे। आज का जो लेक्चर था वो एकदम बेसिक लेक्चर था और आज हम जो है यह magnetic effect of electric current start कर दिए हैं। तीन से चार पार्ट इसका बनेगा और ये चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। आज के लेक्चर में बस इतना ही रखते हैं, आज तो बस शुरुआत था, इसी के लिए बस थोड़ा ही पढ़ा है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग तीस से चालीस मिनट का लेक्चर डालेंगे जिसमें बहुत सारा पार्ट जो है एटलीस्ट जो है कम से कम फोर्टी परसेंट पार्ट जो है इस चैप्टर का हम लोग वहां पर कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है बच्चों, तो आप इसको नोट डाउन कर लिए होंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ाई करते रहिएगा, ऑल the very best.